Hello explorers, welcome to our channel Explorers BasicHunt. Explorers BasicHunt ये चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप Kanyakumari जाना चाहते हो या आप Kanyakumari के लिए ट्रिप प्लान कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं Kanyakumari से रिलेटेड सारी Information शेयर करने की कोशिश करूंगा, जैसे कि आप Kanyakumari ट्रैवल कैसे कर सकते हो, कौन-कौन सी प्लेसेस देख सकते हो, कहाँ स्टे कर सकते हो, फूड क्या ट्राई कर सकते हो और बहुत कुछ। सो वीडियो में अंत तक बने रहिए। Kanyakumari के बारे में कुछ basic info जान लेते हैं। Kanyakumari ये स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट है तमिलनाडु में। इंडिया में ये ऐसा एक ही जगह है जहाँ आप सनराइज भी देख सकते हो, सनसेट भी देख सकते हो। यहाँ पे तीन जल समिति का संगम होता है, जो है Bay of Bengal, Arabian Sea और इंडियन ओशन। Kanyakumari इन सब चीज़ों के लिए नहीं, पर अपने टेम्पल, चर्चेस, वाटरफॉल्स और आइकॉनिक मॉन्यूमेंट्स के लिए भी बहुत प्रसिद्ध है। चलो अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आपको Kanyakumari ट्रैवल कैसे करना है। Kanyakumari ट्रैवल करने के लिए तीन ऑप्शन है, बाय ट्रेन, बाय फ्लाइट और बाय रोड। अगर आप ट्रेन से ट्रैवल कर रहे हो तो आपको Kanyakumari रेलवे स्टेशन पर उतरना है। Kanyakumari रेलवे स्टेशन ये मेजर सिटीज से कनेक्टेड है।
दूसरा ऑप्शन है Kanyakumari ट्रैवल करने के लिए इस बाय फ्लाइट। आपका नियरेस्ट एयरपोर्ट टू Kanyakumari है त्रिवेंद्रम इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जहां से आप लोकल बसेस कर सकते हो, टैक्सीज कर सकते हो और Kanyakumari तक पहुंच सकते हो।
तीसरा ऑप्शन है Kanyakumari ट्रैवल करने के लिए इस बाय रोड। आप सेल्फ ड्रिवन कार हायर कर सकते हो या आप लोकल बसेस से आ सकते हो और Kanyakumari पहुंच सकते हो। Kanyakumari ये साउथ इंडिया के मेजर सिटीज से वेल कनेक्टेड है बाय रोड। चलो बात कर लेते हैं the best time to visit Kanyakumari. Kanyakumari visit करने के लिए बेस्ट टाइम है अक्टूबर से लेकर फरवरी तक। तब यहाँ का क्लाइमेट कूल होता है, ठंडा होता है और यहाँ के मेजर फेस्टिवल्स भी तभी होते हैं, जैसे कि cave festival. Avoid visiting Kanyakumari in summer season. एक बार आप Kanyakumari पहुंच जाते हो, आप प्राइवेट ऑटो या टैक्सी करके Kanyakumari घूम सकते हो, या यहाँ पे एक स्पेशल पैकेज अवेलेबल होता है जिसे कहा जाता है Kanyakumari local sightseeing by cab. अगर आप फाइव सीटर कर रहे हो तो उसका चार्ज आपको पड़ जाएगा 2400 से 2500 पर पर्सन। अगर आप सेवन सीटर कर रहे हो तो उसका चार्ज आपको पड़ जाएगा 3300 पर पर्सन। अगर आप टेम्पो ट्रेवलर से घूमना चाहते हो तो उसका चार्ज आपको पड़ जाएगा 5000 पर पर्सन। इसमें स्पॉट्स कवर होंगे वो है Kanyakumari Amman temple, Vivekananda rock memorial, Thiruvalluvar statue, government museum, Gandhi memorial, Vattakottai fort, Padmanabhapuram palace, THANUMALAYAN temple, Kanyakumari sunset view point. दोस्तों इसमें किसी भी तरह की एंट्री टिकट इंक्लूडेड नहीं है और कोई भी तरह का ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर कॉस्ट इंक्लूडेड नहीं है। इसकी बुकिंग आप ऑनलाइन कर सकते हो one day dot travel website से। इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रहा हूँ।
चलो बात कर लेते हैं places to visit in Kanyakumari, यानी कि Kanyakumari में आप कौन कौन से प्लेसेस विजिट कर सकते हो और आप क्या क्या देख सकते हो। सबसे पहली और इम्पोर्टेंट प्लेस जो आपको विजिट करनी चाहिए वो है Kanyakumari Amman temple. Kanyakumari का टेम्पल ये डेडिकेटेड है एक देवी को जो माँ पार्वती का अवतार है। दूसरा इंपॉर्टेंट स्पॉट जो आपको विजिट करना चाहिए वो है स्वामी विवेकानंद रॉक मेमोरियल। यहाँ आप फेरी सर्विस करके जा सकते हो। फेरी की टिकट होगी कुछ फिफ्टी रुपीज़ पर पर्सन। इसका टाइमिंग है सुबह आठ बजे से शाम के चार बजे तक। यहाँ पर आपको लाइन में एक से दो घंटा लग जाएंगे। यहाँ पर स्पेशल टिकट भी अवेलेबल है जिसकी कीमत है दो सौ रुपये। इसके लिए आपको वेटिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। स्वामी विवेकानंद मेमोरियल ये स्थित है एक छोटे से आइलैंड के ऊपर Kanyakumari में। ये प्लेस बनाई गई थी 1970 में इन ऑनर ऑफ स्वामी विवेकानंद। ऐसा कहा जाता है कि स्वामी विवेकानंद ने यहाँ पर तीन दिन मेडिटेशन किया था। यहाँ पर एक मेडिटेशन हॉल है जहाँ आप मेडिटेशन कर सकते हो। यहाँ पर एक स्मॉल सेशन होता है जो आपको inner happiness and peace of mind के बारे में इंफॉर्मेशन देता है। यहाँ पर आप बुक्स बाय कर सकते हो जो स्वामी विवेकानंद के लाइफ पर आधारित है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको यहाँ आकर मिस नहीं करना चाहिए वो है Thiruvalluvar Statue. अगर आप तमिलनाडु से बिलोंग करते हो या आप पोइट्री या लिटरेचर में इंटरेस्ट रखते हो तो आपने श्री वल्लुवर का नाम तो सुना ही होगा। Thiruvalluvar Statue ये 40.6 मीटर का टॉल स्टैचू है। इसका इनॉग्रेशन हुआ था 2000 साल में। अगर आप स्वामी विवेकानंद रॉक मेमोरियल से आ रहे हो तो आपको पाँच से सात मिनट लग जाएंगे Thiruvalluvar Statue के यहाँ पर आने के लिए। आपको 140 स्टेप्स ऊपर चढ़ना पड़ेगा इस स्टैचू तक पहुंचने के लिए। चौथा इंपॉर्टेंट स्पॉट है Gandhi Memorial, जो गांधी मंडप के नाम से भी जाना जाता है। ऐसे कहा जाता है कि गांधी जी की अस्थियां यहाँ रखी गई थी उनके आखिरी दर्शन के लिए। इस मेमोरियल की ऊंचाई है 79 फीट, जो गांधी जी के उम्र को दर्शाता है। इस जगह का आर्किटेक्चर इतना अद्भुत है कि यहाँ एक ओपनिंग है जहाँ से सूर्य की किरण अंदर आती है और एग्जैक्टली सेकेंड अक्टूबर जो गांधी जी का बर्थडे है उसी दिन उस जगह पर गिरती है जहाँ पर गांधी जी की अस्थियाँ रखी गई थी।
पांचवा इंपॉर्टेंट स्पॉट है Vattakottai Fort. इसका कंस्ट्रक्शन हुआ था एटीन सेंचुरी में किंग्स ऑफ ट्रेवेनकोर द्वारा। यहाँ पे एक साइड पे बीच है और एक साइड पे वेस्टर्न घाट्स है और ये फोर्ट बना है ग्रेनाइट में। यहाँ के बीच पे ब्लैक सैंड है जो Kanyakumari के बाकी बीचेस से काफ़ी अलग है।
छठवां इंपॉर्टेंट स्पॉट जो आपको देखना चाहिए वो है Padmanabhapuram palace. Padmanabhapuram palace Kalkulam palace के नाम से भी जाना जाता है। एक ज़माने पे ये कैपिटल हुआ करता था ट्रावनकोर सिटी का। इसका निर्माण हुआ था सिक्सटीन सेंचुरी में और ये दुनिया के टेन बेस्ट पैलेसेस में आता है। यहाँ पे आप बहुत से यूनिक आर्टिकल्स देख सकते हो, जैसे कि Chinese jar, old weapon, brass lamp, food and stone sculptures, furniture, large mirrors, painting और बहुत कुछ।
इस पैलेस की एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि यह लोकेटेड है तमिलनाडु में, बट यह बिलोंग करता है गवर्नमेंट ऑफ केरला को। सातवां इंपॉर्टेंट स्पॉट है THANUMALAYAN TEMPLE. THANUMALAYAN TEMPLE ये 15 किलोमीटर दूर है kanyakumari से और सुचिंद्रम डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। यहाँ पर एक आइडल है, एक प्रतिमा है जो तीन हिंदू देवताओं को रिप्रेजेंट करता है, वो है ब्रह्मा, विष्णु और महेश। यहाँ पर एक बड़ा सा हनुमान का स्टैचू है जो 22 फीट का है और यह एक ही ग्रेनाइट स्टोन में बनाया गया है। यहाँ पर एक नंदी भी है जो 13 फीट बड़ा है। यहाँ पर आप चार म्यूजिकल पिलर्स देख सकते हो। इस मंदिर में दो मेजर फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं जिसे देखने के लिए यात्री दूर दूर से आते हैं। एक है चैरियट फेस्टिवल जो विंटर में सेलिब्रेट किया जाता है और दूसरा है तीपम जो समर में सेलिब्रेट किया जाता है। ये सारे प्लेसेस विजिट करने के बाद आपको सनसेट व्यू पॉइंट जाना है जो kanyakumari में बहुत प्रसिद्ध है। आपको इस स्पॉट पर छः बजे से पहले पहुंचना है। यहाँ पर एक व्यू टावर भी है जहाँ से आप सनसेट देख सकते हो। उसकी कॉस्ट आपको लगेगी कुछ ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर पर्सन। दोस्तों, अगर आप kanyakumari में दो दिन का प्लान कर रहे हो तो आप Thirparappu Falls भी जा सकते हो। ये लोकेटेड है 55 किलोमीटर फ्रॉम kanyakumari. यह एक मैनमेड वाटरफॉल है जहां पानी गिरता है कुछ 50 फीट ऊपर से। यहाँ पर एक्टिविटीज़ होती है जैसे कि स्विमिंग है, बोटिंग है। और दूसरे स्पॉट जो आप विजिट कर सकते हो वो है Our Lady of Ransom Church. यह एक ब्यूटीफुल चर्च है जो पोर्चुगीज ने बनाया था। इसका व्यू आप स्वामी विवेकानंद मेमोरियल से भी देख सकते हो। इसके अलावा आप kanyakumari Wax Museum भी जा सकते हो जहाँ इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड कुछ प्रतिमाएं हैं। इसकी एंट्री फीस है पचास रुपया per person for adult and चालीस रुपया पर पर्सन फॉर चिल्ड्रन। चलो अब देख लेते हैं कि kanyakumari में आपको स्टे कहाँ करना है। जैसे आप जानते हो कि Kanyakumari major tourist attraction spot है। यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टे ऑप्शंस अवेलेबल है जैसे कि luxury hotels, mid range hotel, budget stays. यहाँ पे आपको सी फेसिंग रूम भी मिल जाएगी। मैं आपको कुछ लग्जरी स्टेज सजेस्ट करना चाहूँगा जो है Sparsh, the Seashore hotel, hotel sea view. कुछ मिड रेंज होटल्स आपको सजेस्ट करना चाहूँगा जो है the Gopinath grand hotel ocean heritage. कुछ बजट स्टेज जो आपको मैं सजेस्ट करना चाहूँगा वो है hotel sun rock, farm Dean resort, new Cape hotel. कुछ होम स्टेज मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा वो है V L S holiday home, Stella Maris B N B, Phoenix holiday home और गोल्डन नेस्ट होम स्टे। अगर आप जानना चाहते हो कि आप kanyakumari में फूड क्या ट्राई कर सकते हो तो आपको यहाँ पे typical south Indian food try करना चाहिए जो है इडली, डोसा, चटनी, वड़ा सांभर, रसम, उपमा, स्वीट पोंगल, पायासम, केसरी और बहुत कुछ। इसके अलावा अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो आप सी फूड भी ट्राई कर सकते हो। और एक चीज़ जो आपको यहाँ के ट्राई करनी चाहिए वो है the orange coconut water. Top hotel जो आपको मैं सजेस्ट करना चाहूँगा यहाँ का लोकल फूड ट्राई करने के लिए वो है the hotel Saravana, the ocean restaurant, Triveni, the curry और होटल सी व्यू।
अगर आप जानना चाहते हो कि आप kanyakumari में shopping कहाँ कर सकते हो तो shopping करने के लिए आपको सनाती स्ट्रीट पर आना है। यह मेन मार्केट एरिया है जो ऑन द वे है कुमारी अमन टेम्पल के। यहाँ पर आप shells, painted shells, handicraft made from shells और डेकोरेटिव आइटम शॉप कर सकते हो। यहाँ पर कुछ शॉप्स है जहाँ पर आप वुवन हैंडलूम साड़ीज भी खरीद सकते हो। इसके अलावा आप डिकोर आइटम्स खरीद सकते हो made from wood, can, bamboo और बहुत कुछ। चलो अब बात कर लेते हैं overall travel expenses in Kanyakumari. पहला है आपका ट्रेन या फ्लाइट के टिकट का खर्चा। अगर आप बाय रोड आ रहे हो तो आपका कैब या बस का खर्चा। दूसरा है आपका इंटरनल ट्रैवलिंग इन kanyakumari का खर्चा, मतलब अगर आप साइट सीइंग कर रहे हो तो आप प्राइवेट टैक्सी से कर रहे हो या कैब से कर रहे हो उसका खर्चा। अगर आप ओवरऑल पैकेज ले रहे हो तो उसका खर्चा। तीसरा है आपको साइट सीइंग के यहाँ पे आपको कुछ एंट्री फीस देनी है हर जगह पे जो 20 से 50 रुपये तक होती है, उसका खर्चा। चौथा है आपका स्टे इन kanyakumari का खर्चा जो आपको 1000 से 3000 तक पड़ जाएगा। और आखिरी में आता है आपका फूड का खर्चा। दोस्तों, तो ये थी हमारी kanyakumari की कंप्लीट ट्रैवल गाइड। हमने कोशिश की है कि हम आपको kanyakumari के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा Information दे सके इस वीडियो के द्वारा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।